Everyone welcome again to your Hindi online class. बच्चों, आज हम हिंदी सेकंड की बुक में चैप्टर टेन का रिवीजन करेंगे। चैप्टर टेन में चिड़िया और चुड़िया इस कविता में के बच्चा जो चुरुगन उसके लिए बताया गया है कि जब उसने पहली बार घोंसला छोड़ घोंसला बाहर आया ही डाले देखे पात और सुनी जो पत्ते हिलमिल करते हैं आपस में बात, माँ क्या मुझको उड़ना आया, नहीं चुरुगन तू भरमाया। पहली बार चुरुगन जब घोंसला छोड़कर बाहर आता है, डाले देखता है, पत्ते देखता है और पत्तों की हिलमिलाहट की आवाज़ सुनता है, उसे ऐसा लगता है जैसे पत्ते आपस में बात कर रहे हैं तो सोचता है माँ क्या मुझे उड़ना आ गया, लेकिन माँ कहती नहीं तुझे भी भ्रम है, तुझे उड़ना नहीं आया है। डाली से डाली पर पहुँचा फूल, ऊपर उठकर फुनगी जानी, नीचे झुककर जाना मूल, माँ क्या मुझको उड़ना आया, नहीं चुरुगन भरमाया। उसके बाद वो एक डाली से फुदकता हुआ दूसरी डाली पर जाता है, कलियाँ देखता है, फूल देखता है और उसकी फुनगी, पेड़ की फुनगी, पेड़ का जो अपर पार्ट है उसको फुनगी कहते हैं और मूल जड़ को बोलते हैं। सब कुछ देखा। उसके बाद उसने अपनी माँ से पूछा, माँ क्या मुझे उड़ना आ गया? तभी भी माँ कहती है नहीं चुरुगन तू अभी भी भ्रम में है, तुझे उड़ना नहीं आया। कच्चे पक्के फल पहचाने, खाए और गिराए काट, खाने गाने के सब साथी देख रहे हैं मेरी बाट, माँ क्या मुझको उड़ना आया, नहीं चुरुगन तू भरमाया। उसके बाद फलों की पहचान उसको हो गई है, कच्चे और पक्के फल पहचान लिए हैं, कुछ खाए, जो कच्चे थे वो काट कर नीचे गिरा दिए और पके हुए खा लिए। और वो कह रहा है कि खाने और गाने के मेरे सब साथी बन गए हैं, मेरे दोस्त बन गए हैं, वो मेरी राह देखते हैं, मेरा इंतज़ार करते हैं, माँ क्या मुझे उड़ना आ गया। तभी भी माँ कहती है कि नहीं चुरुगन तू अभी भी भ्रम में है। उस तरु से इस तरु पर आता जाता हूँ धरती की ओर, दाना कोई कहीं पड़ा हो चुन लाता हूँ ठोक ठटोर, माँ क्या मुझको उड़ना आया, नहीं चुरुगन तू भरमाया। उसके बाद वो एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर आता जाता है, धरती की ओर जाता है और कहीं पर अगर कोई दाना पड़ा हुआ हो तो उसे देखकर लेकर आ जाता है। तभी वो अपनी माँ से पूछता है, माँ क्या मुझे उड़ना आया? उसके बाद भी माँ कहती है नहीं चुरुगन अभी भी तू भ्रम में है। मैं नीले अज्ञात गगन की सुनता हूँ अनिवार्य पुकार, कोई अंदर से कहता है उड़ जा उड़ जा, उड़ता जा पर मार, माँ क्या मुझको उड़ना आया, आज सफल है तेरे डैने, आज सफल है तेरी काया। उसके बाद वो कहता है कि मैं नीले गगन में, नीले आसमान में उड़ता चला जाता हूँ और मुझे ऐसा लगता है जैसे कोई मुझे लगातार कह रहा है कि उड़ जा और उड़ता चला जा ऊपर की तरफ, नीचे मत आ, और ऊपर की तरफ आसमान में उड़ता चला जा, माँ क्या मुझे उड़ना आया। उसके बाद उसकी माँ कहती है आज सफल है तेरे रहने, आज तेरे पंख सफल हो गए, तुझे उड़ना आ गया है और आज ही तेरी काया भी सफल हो गई है।
अब देखेंगे शब्दार्थ। पात, पत्ता, चुरुगन, चिड़िया के बच्चे का नाम, भरमाया, भ्रमित हुआ, तरु, वृक्ष, गगन, आकाश, अनिवार्य, निरंतर, लगातार, पर, पंख, डैने भी, डैने माने पंख और काया शरीर। उसके बाद प्रश्न उत्तर। चुरुगन ने घोंसले से बाहर आकर क्या देखा? चुरुगन ने घोंसले से बाहर आकर पेड़ की डालें और पत्ते देखे। सेकंड क्वेश्चन, डाली से डाली पर पहुंचकर चुरुगन ने क्या देखा? डाली से डाली पर पहुंचकर चुरुगन ने पेड़ के अन्य भाग जैसे कलियां, फूल, फुनगी तथा जड़ देखे। चुरुगन किसकी अनिवार्य पुकार सुनता है? चुरुगन नीले गगन की अनिवार्य पुकार सुनता है। चुरुगन की बाट कौन देख रहा है? चुरुगन के साथी उसकी बाट देख रहे हैं। चुरुगन दाने को कैसे चुन लाता है? चुरुगन दाने को ठोक ठठोर कर चुन लाता है। नेक्स्ट मैचिंग। आज सुफल है तेरे डैने, छोड़ घोंसला बाहर आया, पत्ते हिलमिल करते हैं आपस में बात, माँ क्या मुझको उड़ना आया, चुन लाता हूँ ठोक ठटोर, अज्ञात गगन की अनिवार्य पुकार। इस प्रकार से आपने मैचिंग पहले भी कर लिए थे और यहाँ पर आपने नंबर भी लिखे थे, एक बार और इसको रिवाइज कर लीजिए। नेक्स्ट एक्सरसाइज, मिलान, दो दो पर्यायवाची शब्द लिखिए। सबसे पहले गगन के पर्यायवाची शब्द आसमान, आकाश, पक्षी के पर्यायवाची शब्द खग, विहग, माँ, माँ के पर्यायवाची शब्द माता और जननी, फूल के पुष्प और सुमन, धरती, भू और भूमि। नेक्स्ट में गलत वर्तनी लिखी है, गलत स्पेलिंग लिखी है। देखिए सही स्पेलिंग है कलियां, फुनगी और तरु। नेक्स्ट पेज, धरती, अनिवार्य। नेक्स्ट एक्सरसाइज, उदाहरण के अनुसार क्रियाओं का काल बदल कर लिखिए। देखिए, समझाना, समझाया, समझाएगा, आया, सॉरी आना, आया, आएगा, भरमाना, भरमाया, भरमाएगा, पढ़ाना, पढ़ाया, पढ़ाएगा, बताना, बताया और बताएगा। नेक्स्ट है मौखिक उत्तर दीजिए। बालक का प्रथम शिक्षक किसे कहा जा, किसे कहा गया है? माता को कहा गया है। क्रश टू फ़िल्म के उड़ने वाले अभिनेता का नाम है ऋतिक रोशन। कौन सा जानवर एक डाली से दूसरी डाली पर कूदता है? बंदर। रनवे किसे कहते हैं?
रनवे कहते हैं हवाई पट्टी को। उसके बाद बच्चों लास्ट एक्सरसाइज हमने आपको होमवर्क में करने के लिए दी थी, ये आपने कर ली होगी। दस वर्ष की उम्र के बच्चों को करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो फिर भी इसको एक बार देख लेते हैं। मोटरसाइकिल चलाना नहीं करनी चाहिए, स्कूल जाना चाहिए, आपस में विवाद नहीं करना चाहिए, वोट देना, ले वोट तो आप दे ही नहीं सकते तो नहीं दे, नहीं देना चाहिए, अपने परिवेश को स्वच्छ रखना ये आपको करना चाहिए। तो बच्चों इसका रिवीजन आपका पूरा हो गया है। अब आइए देखते हैं इसका होमवर्क। होमवर्क में आपको पेज नंबर सिक्सटी थ्री की एक्सरसाइज ख करनी है, जिसमें मिलान दिए गए हैं, मैचिंग कीजिए, मिलान कीजिए। और उसके बाद आपको व्याकरण बोध की दो एक्सरसाइज करनी है, एक्सरसाइज क और ख, पर्यायवाची शब्द और वर्तनी शुद्ध करने वाले इसमें शब्द हैं। ये सभी एक्सरसाइज आप केवल इनके क्वेश्चंस आप उतार लेंगे और आंसर्स आपको सभी के याद करके लिखने हैं। ऑनेस्टली करेंगे इसको। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे। Thank you.